लेकिन सुनील साजन, अब ये अवसरवादिता का एक नया गठबंधन और जिसमें सहमति की जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए, ये अब से पहले क्यों नहीं हो पाया, क्यों याद नहीं आया? सरकार आपने भी चलाई।
गरिमा जी, आपको क्यों लगता है कि jati janganana हो जाएगी तो आ, ये अवसरवाद है?
हम्म
आपको क्यों नहीं लगता है कि jati janganana इस देश में हो जानी चाहिए?
हम्म।
क्यों भारतीय जनता पार्टी के पेट में दर्द हो रहा है? मैंने आदरणीय केसी त्यागी जी को सुना, उन्होंने 1931 से लेकर के अब तक के घटनाक्रम को बताया, कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में बताया। सोशलिस्ट लगातार जाति जनगणना के बारे में बात कर रहे हैं, वो डॉक्टर अंबेडकर रहे हों या लोहिया जी रहे हों या नेताजी या समाजवादी पार्टी। अभी भी 2022 के चुनाव में जब गई तो हमारा जो घोषणा पत्र था उसमें था कि हम अगर सरकार में आ जाते हैं तो तीन महीने के अंदर जाति जनगणना कराएंगे। और सिर्फ जाति जनगणना क्यों कराएंगे, ये बात हमारे नेता माननीय अखिलेश यादव जी लगातार बोल रहे हैं कि जब तक जाति जनगणना नहीं हो जाती है, जब तक आप किसी के बारे में ये नहीं जान जाते कि उसकी आर्थिक स्थिति क्या है, शैक्षिक स्थिति क्या है, सामाजिक स्थिति क्या है, नौकरी में है कि नहीं है, उसके पास खेती करने के लिए कुछ है या नहीं है, तब तक आप कैसे उसकी मदद कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। और मैं भाजपा से पूछना चाहता हूं, भाजपा के मैं प्रवक्ता को सुन रहा था कि आधी डिबेट आप लगातार सवाल पूछ रही थी, वो लगातार झूठ बोल रहे थे। भाई माननीय राजनाथ सिंह जी ने जो कहा उस पर ये टिक नहीं पा रहे, नित्यानंद राय जी ने जो सदन में कहा उस पर टिक नहीं पा रहे, गोपीनाथ मुंडे जी नहीं है लेकिन उन्होंने जो कहा उस पर टिक नहीं पा रहे हैं। और ये कह रहे हैं कि नियम सबके लिए है, BJP में सामान सबके लिए बराबर है। अरे भाई, ईडब्ल्यूएस आप लेकर के आए, हमने तो आपका स्वागत किया कि बड़े वर्ग के लोग अगर कोई गरीब है, आर्थिक रूप से कमजोर है तो उसे आरक्षण मिल जाना चाहिए। लेकिन जब पिछड़ों की गिनती की बात आ रही और इनके पेट में दर्द जानते हैं गरिमा जी क्यों है, क्योंकि जब पिछड़ों की गिनती हो जाएगी तो आरक्षण वही होगा जो आप अभी नारा दे रही थी सोशलिस्टों का, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
लेकिन सुनील सिंह साजन, सवाल तो ये भी बनता है कि आपको 2017 के एक सेकंड, एक सेकंड,
और हम सरकारी नौकरी में नहीं, हम तो प्राइवेट, हम तो प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण लेंगे, हम तो मीडिया सेक्टर में आरक्षण लेंगे, हम तो न्यायपालिका में आरक्षण लेंगे।
ठीक है, लेकिन सुनील सिंह साजन, सवाल तो ये भी बनता है कि 2017 आप हारे, 2022 आप हारे और उसके बाद आपको याद आया कि इसे घोषणा पत्र में शामिल किया जाना है, जबकि 2012 से 2017 तक आपने सरकार चलाई, मैंडेट की सरकार चलाई।
आप बताइए, मीडिया से आप जुड़ी हैं, आप बताइए पिछड़े और दलित कितने मीडिया में?
ये तो तब भी हो सकता था अगर सोशलिस्ट का नारा, सोशल इक्विटी का नारा।
ठीक बात है, अगर कोई चीज नहीं की गई तो इसका मतलब उसका सुन लीजिए, सुन लीजिए, हमने आपका सवाल सुन लिया।
हाँ। हाँ।
अगर मान लीजिए हमारी सरकार थी और हम सरकार के बाद कह रहे हैं जाति जनगणना होनी चाहिए तो अपराध हो गया।
हम्म।
हमको सरकार चलाते समय समझ में आई कि जब तक जाति जनगणना नहीं होगी हम कौन सी योजना बनाएंगे और कैसे करेंगे।
ठीक है।
आप बताइए, आप ये चाहती हैं कि नहीं पूरे देश में बराबरी हो?
हम्म।
आप बताइए, दिल्ली सचिवालय में जो दो फीसदी लोग हैं वो नब्बे फीसदी पदों पर बैठे हैं और जो पचासी फीसदी लोग हैं वो पांच फीसदी पदों पर बैठे हैं।
हम्म। ठीक है, सरकार चलाने के बाद सुनील सिंह साजन समझ में आया कि होना चाहिए। ए के वाजपेयी जी, ठीक है सर, मैं लौटूंगी आपके पास।
इसी तरीके से उत्तर नहीं, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
ए के वाजपेयी, सुनील सिंह साजन आ रही हूं, सबको वक्त देना है मुझे, मेरे सामने छह लोगों का एक पैनल है, सबको वक्त देना है और समय इजाजत नहीं दे रहा उसकी।